नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान के प्रमुख पुरातात्विक स्थलों के बारे में, जो कि राजस्थान के हर किसी एग्जाम में से इसमें से क्वेश्चन पुटअप होते रहते हैं। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं पाषाण काल के बारे में। तो इसमें देख लीजिए आप, बागोर की हवेलियाँ भीलवाड़ा जिले के कोठारी नदी के किनारे पर स्थित है। इसके उत्खनन करता है वीरेंद्रनाथ मिश्र और पशुपालन के साक्ष्य यहाँ पर मिलते हैं। इसके अलावा आगे बात कर लीजिए तिलवाड़ा के बारे में, तो तिलवाड़ा लूनी नदी के किनारे स्थित है, जो कहाँ पे है? बाड़मेर में। इसके उत्खनन करता है वीरेंद्रनाथ मिश्र। यहाँ पर पशुपालन और अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। अन्य केंद्र यहाँ पर जो स्थित है वो है जायल और डिडवाना, ये कहाँ पे है? नागौर में स्थित है ये दोनों। इसके अलावा बूढ़ा पुष्कर ये अजमेर में स्थित है। आगे बात कर ले तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, इसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। भारत की प्रथम नगरीय क्रांति सभ्यता माना जाता है इसको। तो इसमें सबसे पहले कालीबंगा के बारे में बात कर लेते हैं। कालीबंगा घग्गर नदी हनुमानगढ़ के किनारे पर स्थित है। कालीबंगा का दूसरा नाम है काली चूड़िया, काली चूड़ियों के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये क्वेश्चन राजस्थान के लगभग हर किसी एग्जाम में पूछा जाता रहता है। और इसके जो खोज करता है वो है अमलानंद घोष। खोज कब हुई थी इसकी? उन्नीस सौ बावन में। और इसके उत्खनन करता है बीबी लाल। कब हुई उत्खनन करता बीबी लाल है, जिन्होंने उन्नीस सौ इकसठ और उनहत्तर में इसका उत्खनन किया था। इसके अलावा बी के थापर भी इसके उत्खनन करता माने जाते हैं। इसके अलावा आगे बात करते हैं हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता की। थर्ड राजस्थान के अंदर हड़प्पा या सिंधु घाटी जो सभ्यता है वो राजस्थान की तीसरी सभ्यता है। इससे पहले हड़प्पा संस्कृति पहली थी और मोहनजोदड़ो दूसरी, और इसके अलावा सिंधु राजस्थान की तीसरी। इसमें आगे बात करें तो सिंधु घाटी सभ्यता की गरीब बस्ती थी, मकान कच्ची ईंटों के बनाए जाते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बात कर रहे हैं इसमें तो जो मकान वहाँ पे बनाए जाते थे उसमें कच्ची ईंटों का प्रयोग किया जाता था। यहाँ से अलंकृत ईंटों के साक्ष्य मिलते हैं। लकड़ी की नालियाँ बनी हुई है, यहाँ पर लकड़ी की नालियाँ भी बनी हुई है। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आता रहता है हर किसी एग्जाम में। और जो वेरी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है इसमें कि हल जुते हुए खेत के साक्ष्य मिलते हैं। यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता में जुते हुए खेत के साक्ष्य मिलते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट है, ये लगभग हर किसी एग्जाम में पूछा जाता रहता है। एक साथ दो फसलें उगा सकते हैं इस सभ्यता के अंतर्गत। कौन कौन सी फसलें है वो? पहली है चना और दूसरी सरसों।
आगे बात करें तो कालीबंगा जो सभ्यता उसमें भूकंप के साक्ष्य भी मिलते हैं। इसके अलावा अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं यहाँ पे और यहाँ पर बेलनाकार मोहर प्राप्त हुई है। मोहर जो होती है ना, वो बेलनाकार मोहर यहाँ से प्राप्त हुई है। आगे बात करते हैं दोस्त, कालीबंगा में उन्नीस सौ पचासी और छियासी में एक म्यूजियम बनाया गया था। तो दोस्तों ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी लगभग पूछा जाता रहता है। तो आगे बात कर लेते हैं हम अगली सभ्यता के बारे में। आहड़ सभ्यता। आहड़ सभ्यता को अघाटपुर धूलकोट की सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। उदयपुर जिले में आयड़ और बेड़च नदी जो है उनके किनारे पर स्थित है आहड़ सभ्यता। इसके उत्खनन करता है अक्षय कीर्ति व्यास, रतन चंद्र अग्रवाल, वीरेंद्र नाथ मिश्र, हसमुख धीरज सांकलिया, एच डी सांकलिया। तो दोस्तों यह है इसके उत्खनन करता और इसका प्राचीन नाम है आघाटपुर और स्थानीय नाम है धूलकोट। दोस्तों बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं। इसका प्राचीन नाम पूछ सकता है जो है आघाटपुर और स्थानीय नाम है धूलकोट। आगे बात करें तो दोस्तों महाजनपद काल के बारे में, तो इसमें सबसे पहले महाजनपद काल जो है भारत की सेकंड नगरीय क्रांति माना जाता है इसको। इसमें सबसे पहले बात कर लेते हैं मत्स्य महाजनपद की। तो ये जयपुर तथा अलवर जिले का एक भाग है मत्स्य जनपद, जिसमें जयपुर और अलवर जिले आते हैं। इसका ऋग्वेद में भी उल्लेख किया गया है। दोस्तों बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो मत्स्य महाजनपद है उसका उल्लेख किसमें किया गया है, जो ग्रंथ है उसमें तो ऋग्वेद ग्रंथ में इसका उल्लेख किया गया है। और इसकी राजधानी आपको पता ही होगा विराटनगर जयपुर, और विराटनगर का महाभारत में नाम मिलता है। मतलब जो इसकी राजधानी है मत्स्य जनपद की वो विराटनगर जयपुर है, और विराटनगर का महाभारत जो ग्रंथ है उसके अंदर नाम मिलता है। दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, विराटनगर का महाभारत में नाम मिलता है, ये लगभग बहुत कम लोगों को पता होगा इस चीज़ का, तो इस पर थोड़ा गौर करिएगा। आगे बात कर लेते हैं कुरु महाजनपद के बारे में। कुरु महाजनपद जो अलवर का उत्तरी भाग है, इसकी राजधानी है इंद्रप्रस्थ। कुरु महाजनपद की राजधानी है इंद्रप्रस्थ। इसके अलावा आगे बात करते हैं शूरसेन महाजनपद की, जो भरतपुर तथा अलवर का पूर्वी भाग है और इसकी राजधानी है मथुरा। शूरसेन महाजनपद की राजधानी है मथुरा। दोस्तों आगे बात करें सिवी जनपद के बारे में, जो वर्तमान चित्तौड़ जिला है उस मेवाड़ मेवाड़ क्षेत्र का ये भाग है। इसकी राजधानी है माध्यमिका नगरी। महाभारत तथा पतंजलि के महाभाष्य में माध्यमिका का नाम मिलता है। जैसे कि आप अगर वरिष्ठ उपाध्याय उससे हो तो आपको पता होगा जो महाभाष्य ग्रंथ था उसके अंदर भी सिवी जनपद का उल्लेख मिलता है। और महाभारत जो सभी को पता है, इस ग्रंथ में भी इसका उल्लेख किया गया है। राजस्थान में सबसे पहले उत्खनन माध्यमिका का हुआ था, जो कि उन्नीस सौ चार में हुआ था। उत्खनन हुआ था जो माध्यमिक का हुआ था, इसका उत्खनन करता था डी आर भंडारकर। बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जो सिवी जनपद है उसका उत्खनन करता कौन था? डी आर भंडारकर इसके उत्खनन करता थे। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों मालव जनपद के बारे में, जो वर्तमान टोंक व जयपुर जिला है उसके पास स्थित है मालव जनपद। इसकी राजधानी है नगर। सर्वाधिक सिक्के मालव जनपद के प्राप्त होते हैं। ये सिक्के रेड नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। रेड कहाँ पे है दोस्तों? टोंक जो जिला है वहाँ पर रेड नामक स्थान है, वहाँ से सिक्के ज़्यादातर प्राप्त होते हैं। प्राचीन भारत का टाटा नगर भी कहा जाता है इसको, रेड टोंक को। बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राचीन भारत का टाटा नगर किसे कहा जाता है? रेड टोंक को कहा जाता है। यहाँ का जो उत्खनन करता है वो है कैलाशनाथ पुरी। आगे बात कर लेते हैं योद्धेय जनपद के बारे में। तो योद्धेय जनपद जिसमें वर्तमान गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले है, इनका ही एक भाग माना जाता है। इस जनपद में कुषाणों को भारत में आगे बढ़ने से रोका था, ये इसकी खास बात है। इसके अलावा बात करें तो साल्व जनपद की, ये अलवर जिले का ही एक भाग है। आगे बात कर लेते हैं अर्जुननाथ जनपद की, जो अलवर व सीकर जिले का एक भाग है, नीम का थाना वाला जो है वहाँ पे। इसके अलावा राजन्य जनपद जो भरतपुर जिले का एक भाग है। आगे बात कर लेते हैं मौर्य काल के बारे में दोस्तों। मौर्य काल में सबसे पहले बात करने वाले हैं हम बैराठ, जो जयपुर में स्थित है, इसी के बारे में। इसे शंखलिपि के नाम से जाना जाता है। तो भाब्रू जो अभिलेख है उसके बारे में हम कर लेते हैं सबसे पहले बात। भाब्रू अभिलेख क्या है? तो बैराठ की जो बीजक पहाड़ियाँ हैं वहाँ से अठारह सौ सत्तानवे में कैप्टन बर्ट ने इसे खोजा था। भाब्रू अभिलेख इसको बैराठ की जो बीजक पहाड़ियाँ वहाँ से कैप्टन बर्ट ने खोजा सन अठारह सौ सत्तानवे में। अशोक ने इसमें बुद्ध संघ धर्म का वर्णन किया है। इसके अलावा इस अभिलेख में अशोक को मगध का राजा कहा है। दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जो भाब्रू अभिलेख है उसमें अशोक को मगध का राजा कहा गया है। इस अभिलेख में बौद्ध धर्म के पुस्तकों की जानकारी मिलती है। जो भाब्रू अभिलेख है उसके अंदर जो बौद्ध धर्म है उसके जो पुस्तकें हैं उसकी जानकारी भी मिलती है। आगे बात कर लेते हैं वेनसांग के अनुसार बैराठ में आठ बौद्ध मठ थे। दोस्तों बहुत ही गजब का क्वेश्चन है। जो वेनसांग थे उसके अनुसार बैराठ में आठ बौद्ध मठ थे। कालांतर में इन बौद्ध मठों को हुआ राजा मिहिरकुल ने तोड़ दिया। जो राजा मिहिरकुल थे उन्होंने कालांतर में जो बौद्ध मठ थे, आठ बौद्ध मठ, उनको तोड़ दिया था। जयपुर के राजा राम सिंह ने भी यहाँ पर खुदाई करवाई। उस समय सोने की एक छोटी सी संदूक मिली जिसमें शायद भगवान बुद्ध के अवरोध थे। इसके बावजूद जयपुर के जो राम सिंह थे उन्होंने भी यहाँ पर खुदवाई करवाई। वहाँ पे उन्होंने छोटी सी संदूक मिली जिसमें शायद ही जो भगवान बुद्ध थे उनके अवशेष मिले थे।
इसके अलावा 1936 में दयाराम साहनी ने यहाँ पर उत्खनन करवाया। जो दयाराम साहनी थे उन्होंने 1936 में यहाँ पर उत्खनन करवाया। बैराट की लिपि है शंख लिपि, जो बैराट की लिपि उसको शंख लिपि के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी लगभग हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों ये थे राजस्थान के प्रमुख पुरातात्विक स्थल। इसके अलावा अब आगे किसी अन्य टॉपिक पर हम जल्दी आपको ऐसा ही कमाल का वीडियो प्रोवाइड करवाने वाले हैं। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ जुड़ जाइए ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें तो आपको मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिलहाल दोस्तों इतना ही, बाकी अगली बार फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।